नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर दिल्ली एमसीडी चुनाव से जुड़ी हुई सामने आ रही है। दरअसल आम आदमी पार्टी पर पैसे लेकर टिकट बेचने का आरोप लगा है। बताया जा रहा है कि आम आदमी पार्टी की तरफ से एक टिकट पे तीन करोड़ की मांग की गई और तीन करोड़ लेकर ही लोगों को टिकट बांटे गए, जिससे नाराज होकर Haseeb-ul-Hasan ने अपना विरोध प्रदर्शन किया है। दरअसल वो टावर पे चढ़ गए जिनका टिकट कट गया था। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि दरअसल लंबा ये हाई वोल्टेज ड्रामा चढ़ा चला, टावर पे चढ़ गए। पूर्व पार्षद है Haseeb-ul-Hasan, उनका कहना है कि उनका टिकट काट दिया गया और जिस वजह से वो नाराज होकर टावर पे चढ़ के हाई वोल्टेज ड्रामा करते हुए नजर आए। दरअसल पांच घंटे के बाद वो टावर से तो नीचे उतर गए, लेकिन आम आदमी पार्टी पर सबसे बड़ा आरोप यह है कि एमसीडी चुनाव को लेकर तीन करोड़ की मांग की जा रही है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. इस हाई वोल्टेज ड्रामा पे तो मैं आऊंगी, लेकिन आम आदमी पार्टी पर बड़ा आरोप है तीन करोड़ लेने का, टिकट लेने को लेकर।
देखिए, ये आरोप कौन लगा रहा है? ये आरोप वो लगा रहा है जो आम आदमी पार्टी का पार्षद था। ये एक्स पार्षद है आम आदमी पार्टी का, और ऐसा वैसा नहीं, ड्रामा करने में भी बड़ा माहिर। ये नायक फिल्म में जिस तरह अनिल कपूर कीचड़ में घुस करके कीचड़ को साफ कर रहे हैं, दूध से नहा रहे हैं, ये टिपिकल जिसको कह सकते हैं कि एक आम आदमी पार्टी Kejriwal ने अपने तरह है एक ड्रामेबाज को रखा। अब ये कह रहा है कि इसकी टिकट को काट दिया गया और इसके स्थान पे किसी और कोई टीपू चौधरी या किसी को दिया गया है, उससे तीन करोड़ रुपए लिए। किस पे आरोप लग रहा है? तो माननीय संजय सिंह, माननीय आतिशी मार्लेना और माननीय सौरभ भारद्वाज और तमाम तरह के आम आदमी पार्टी के लीडर्स जो टिकट डिस्ट्रीब्यूशन का काम कर रहे हैं, उन्होंने ये आरोप लगाया कि तीन करोड़ रुपए में बेचा जा रहा है। वैसे मैं आपको बता दूं, ये पहली बार नहीं है कि आम आदमी पार्टी का टिकट बिक रहा है, बोलियां लग रही हैं, करोड़ों में टिकट बेचे जा रहे हैं। ये आरोप Kejriwal के ऊपर पहले भी दिल्ली में भी लगे, पंजाब में भी लगे, हिमाचल में भी लगे। ये हर जगह ये टिकट बेचने का धंधा जो है इसका चालू है। अब ये Haseeb-ul-Hasan, इसने क्या किया, आप ये समझिए कि क्या धूर्तता से यहाँ पे पार्टी Kejriwal चलाते हैं। कल नॉमिनेशन का आखिरी दिन है, ये क्यों पोल के ऊपर चढ़ गया? नॉमिनेशन का कल आखिरी दिन है और पिछले तीन दिनों से जो तमाम पार्षद हैं या जो प्रोबेबल उम्मीदवार हैं, उसको जैसा प्रतीत हो रहा है जो उसकी बातों से कि इनके तमाम कागजात क्योंकि फॉर्म भरना एक टेक्निकल काम है, फॉर्म अगर गड़बड़ हो गया तो आपकी, आपका नॉमिनेशन जो है वो कैंसिल हो जाएगा। तो तमाम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, पासबुक और सारी चीज़ें ये पिछले तीन दिन से आम आदमी पार्टी के लीडर लेकर के बैठे हुए थे।
क्यों?
वो इसलिए ये कहने के, के कहने के लिए कि तुम्हारा फॉर्म हम भरेंगे, आप सारे डॉक्यूमेंट्स जमा कर दो। अब ये डॉक्यूमेंट जमा हो गया और उसके बाद आम आदमी पार्टी की तरफ से कह दिया कि भाई तुमको टिकट नहीं मिल रहा, किसी चौधरी को दिया जा रहा है। अब ये कह रहा है मुझे वापस दो, तो दो दिन से वो वापस मांग रहा है, आम आदमी पार्टी के लोग दे नहीं रहे। भाई आप क्या ये नेता है, आपका ये पूर्व पार्षद है, आपकी पार्टी के लिए काम कर रहा है, आपने इसे बंधुआ मजदूर समझ लिया?
किस बात का डर कि कहीं वो निर्दलीय चुनाव ना लड़ ले?
यस, कि वो अपने मन से कोई काम ना कर सके, इसलिए उसके तमाम डॉक्यूमेंट जो है रख लिए गए और इसीलिए वो टावर पर चढ़ गया, मीडिया वालों को फ़ोन किया, क्योंकि ये जानता है कि एक ड्रामेबाज को ड्रामा से ही झुकाया जा सकता है। मीडिया का खौफ इतना ज़्यादा होता है केजरीवाल को कि मीडिया में कोई गलत बात ना आ जाए, इसके लिए केजरीवाल कुछ भी करने को तैयार है।
Haseeb-ul-Hasan ने जो भी हाई वोल्टेज ड्रामा किया उसका उससे फायदा मिला, मीडिया फुटेज भी उन्हें मिल गया और उनकी सारे डॉक्यूमेंट उन्हें वापस कर दी गई। पर जो उनकी तरफ से आरोप लगाए जा रहे हैं कि आम आदमी पार्टी ने गुंडे माफिया को टिकट बांटे हैं, ये तो बहुत बड़ा आरोप।
ये आरोप देखिए, जब अपने ही लोग लगा रहे हो, पाँच घंटे तक वो खड़ा था, आपको ये समझ भी नहीं आया कि भाई इसके डॉक्यूमेंट जो है वापस करने हैं। आप जब मीडिया पे ये खबर चलने लग गया, ये लाइव होने लग गया, डर के मारे आपने किसी व्यक्ति को भेज दिया, ले लो अपना ये सारा डॉक्यूमेंट। ये तो शोले फिल्म में जो धर्मेंद्र टंकी के ऊपर चढ़ गया, कूद जाऊंगा फांद जाऊंगा, और उस तरीके से अपनी बातों को मनवा रहा है। ये बताता क्या है? ये बताता है पहली चीज़ ये कि आम आदमी पार्टी जिस तरीके का दावा की कट्टर ईमानदार, बहुत ट्रांसपेरेंसी और हम बहुत ही अलग ढंग से पार्टी चलाते हैं, ये मिथ्या इस तस्वीरों से जो है वो, वो खत्म हो रही है कि आपका ही लीडर अपनी ही बातों को मनवाने के लिए उसको इस तरह के हथकंडे अपनाने पड़ते हैं। एक दूसरा, टिकट बेचे जा रहे हैं, ये कोई आरोप बीजेपी लगाती, कांग्रेस पार्टी लगाती, कोई और विरोधी लगाता तो बात समझ में आती। आपके ही लोग आपके ऊपर इतना बड़ा लांछन दे रहे हैं तो कम से कम केजरीवाल को तो सुनना चाहिए, केजरीवाल का बयान आना चाहिए, केजरीवाल को ये कहना चाहिए कि मैं देखूंगा कि इस तरह का आरोप हमारे ही लोग क्यों लगा रहे हैं। अब ये जो तीन करोड़ में बेचने का जो आरोप है, कोई पहली चीज मैं बार-बार कह रहा हूं, पंजाब के अंदर ही ये धनाढ्य लोगों को टिकट दे रहा। आप गुजरात में देख लीजिए अभी क्या हो रहा है। गुजरात में बहुत सारे लोग आम आदमी पार्टी छोड़ के क्यों आ गए? क्योंकि पाँच छह साल आपने संगठन के लिए काम किया और जब टिकट देने की बारी आ रही है, धनाढ्य लोगों को टिकट दिया जा रहा है। किस बात के लिए? किस बात के लिए? अभी सुकेश चंद्रशेखर ने क्या कहा कि भाई हमने पचास करोड़ रुपए दिए और उसने कहा कि तुमको राज्यसभा भेज देंगे। भाई दो दो गुप्ता जी जो गए राज्यसभा में, ये आरोप तो कुमार विश्वास और आम आदमी पार्टी के लोगों ने बचाया कि भाई पैंतीस करोड़ रुपए में इसने राज्यसभा की टिकट बेच दी, जिनका कोई आम आदमी पार्टी में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं, उनसे पैसे लेकर के आप उसे राज्यसभा में भेजो। ये आरोप कोई दूसरे लोग नहीं लगा रहे हैं, ये आरोप आम आदमी पार्टी की तरफ से लगा और बड़े-बड़े लोग आम आदमी पार्टी को छोड़ने को मजबूर हुए। वो इसीलिए क्योंकि उनको समझ में आ गया कि जैसे लालू यादव, जैसे मुलायम सिंह यादव, जैसे मायावती पैसे का कारोबार करके अपनी राजनीति को चमकाते थे, यही काम केजरीवाल भी कर रहा है। और ये बार-बार अगर देखिए एक ही चीज को, एक ही तरह के एलिगेशन को उसके ही पार्टी की तरफ से लगातार इस तरह के आरोप लग रहे हैं, तो उसमें और उसमें तो कुछ ना कुछ सच्चाई होगी, सच्चाई है।
और वो तो सीधा नाम लेके आरोप लगा रहे हैं।
और इसीलिए मुझे लगता है कि ये जो नए ढंग से ये जो दिल्ली के अंदर जो फंस गए हैं केजरीवाल कि भाई हमको कूड़ा का पहाड़ हटाना है, दस वचन दे रहे हैं, तो दस वचन में ग्यारहवां वचन ये भी जुड़ जाएगा कि तीन करोड़ रुपए दो और आम आदमी पार्टी के टिकट लो, ये मैं वचन देता हूं। यही सब कहानी चल रही है। तो ये मुझे लगता है कि it's a bad start for Aam Aadmi Party, क्योंकि कल लास्ट डेट है। अभी तो एक ने ड्रामा किया है, कल देखिएगा एक दो दिन और भी कई सारे लोग सामने आएंगे कि जो कहेंगे कि भाई हमारे साथ धोखा हुआ है। क्योंकि आप देखिए ये व्यक्ति अकेला टावर पे चढ़ा हुआ नहीं था, ये शाहदरा डिस्ट्रिक्ट के अंदर गांधीनगर में शास्त्री पार्क है, शास्त्री पार्क के पास ये जो है ये टावर है जिस पे वो चढ़ा हुआ था ऊपर, और कम से कम एक हज़ार लोग उस जगह के लोकल लोग वहाँ पे मौजूद थे इसके समर्थन में। वहाँ पे लोग यही कह रहे हैं कि केजरीवाल जैसा झूठा व्यक्ति कोई नहीं। ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो आम आदमी पार्टी के समर्थक हैं। ज़्यादातर मुस्लिम भीड़ वहाँ पे नजर आ रही थी। वो ये कह रहे थे कि इस बार तो वोट नहीं देंगे। ये जो है कट्टर ईमानदार खुद को बताता है और सबसे महाभ्रष्ट और महाबेईमान है। ये लोग कौन कहने वाले लोग हैं? ये वो लोग हैं जो आम आदमी पार्टी को अब तक वोट देते आए हैं, जिसकी वजह से केजरीवाल दिल्ली में चीफ मिनिस्टर बना हुआ है। तो मुझे लगता है कि इस बैड स्टार्ट, एमसीडी का जो कैंपेन इसका वो it has taken a hit. इस तरह की चीज़ें अगर और भी जगहों से खबर आएगी तो उसका मतलब समझिए कि जो हाल हिमाचल और गुजरात में केजरीवाल का होगा वही हाल इसके गढ़ दिल्ली के mcd election में हो जाएगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट के लिए। तो दिल्ली एमसीडी चुनाव नजदीक है और ऐसे में आम आदमी पार्टी पर बड़ा आरोप लगा है। आरोप किसी और ने नहीं बल्कि आपके पूर्व पार्षद Haseeb-ul-Hasan ने लगाया है। उनका कहना है कि आम आदमी पार्टी ने एमसीडी चुनाव के लिए तीन करोड़ मांगे। और इस बड़ी खबर पे मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।